हेलो दोस्तों, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Xiaomi जो है MIUI 14 में काफ़ी सारे चेंजेस कर रहा है, काफ़ी सारे नए फीचर्स को इंट्रोड्यूस कर रहा है। उसी तरीके से आज मैं आपको एक नया फीचर जो है Gallery के अंदर दिखाने वाला हूं, जो कि Xiaomi ने अपने Gallery Editor में आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। इसको आपने MIUI 13 या MIUI 14 किसी फोन में यूज कर सकते हैं। APK का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा और अब मैं आपको बताऊंगा क्या क्या फीचर्स जो है इसके अंदर नए इंट्रोड्यूस किए गए हैं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देगा, चैनल के सपोर्ट एंड मोटिवेशन के लिए चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। तो देखिए, जब कभी आप अपनी Gallery के अंदर किसी भी फोटो को एडिट के ऑप्शन में जाते हैं तो आपको वहाँ पे काफी सारे ऑप्शन मिलते हैं। वहीं पे आपको जो एडजस्ट का ऑप्शन मिलता है उसके अंदर आपको कुछ ऐसे मोड्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं, बट इसके अंदर जो है काफी सारे मोड्स जो है अब नए इंट्रोड्यूस किए गए, जैसे HSL और पोस्टराइज्ड मोड, जो कि अभी आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहे क्योंकि इस टाइम पे Gallery Editor जो है हम ओल्ड वर्जन यूज कर रहे हैं। तो एक बार जो है हम Gallery को क्लोज कर देते हैं और मैं आपको उस फाइल को इंस्टॉल करके दिखाता हूँ, फिर आपको क्या नए फीचर्स आपको देखने को मिले हैं। तो ये वो फाइल है Gallery Editor 1.2.1.3.1। इसको आपने एक बार इंस्टॉल कर लेना है अपने फोन के अंदर, यानी कि अपडेट कर लेना है Gallery Editor को। उसके बाद जो है आपके Xiaomi के फोन के अंदर जो है ये कुछ नए फीचर्स जो है आपको एडिटर ऑप्शन में देखने को मिलेंगे। तो ये देखिए, जैसे ये एप्लीकेशन जो है अपडेट हो जाती है उसके बाद आपको एडिट सेक्शन में आपको दो नए मोड देखने को मिलते हैं, जिसमें आपको HSL और पोस्टराइज मोड वहां पे प्रोवाइड किया गया है। तो ये देखिए, इसको हम क्लोज करते हैं। अब चलते हैं Gallery के अंदर, उसी इमेज को हम सिलेक्ट करते हैं, एडिट के ऑप्शन पे जाते हैं, एडजस्ट के ऑप्शन पे जाते हैं। तो ये देखिए, अब आपको जो है दो नए मोड यहाँ पे देखने को मिलेंगे। एक पोस्टराइज, जिसमें आप जो है कलर्स को यहाँ पे पोस्टराइज वगैरह जो भी कलर्स को यूज करना चाहें कुछ इस तरीके से, ये देख पा रहे होंगे आप, शेडोज वगैरह इन सबको यहाँ पे इजीली यूज कर सकते हैं। तो काफी सारे हाईलाइट्स एंड शेडो के ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, जिनको आप यहाँ पे पोस्टराइज में जाके यूज कर सकते हैं। इवन आपको जो है HSL का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें ह्यू, सैचुरेशन और लाइटनेस को भी आप यहाँ पे मैनेज करना चाहें वो आप कर सकते हैं, किस तरीके के कलर्स में आपने इनको मैनेज करना है। तो ये सारी चीजें जो है अब आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, यानी कि अपनी फोटोग्राफ्स को और भी आप काफी अच्छे तरीके से यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं और उनमें एक अलग तरीका इफेक्ट भी आप अगर देना चाहें तो वो भी आप अब यहाँ पे दे सकते हैं। तो ये जो एक नया फीचर जो है अब आपको यहाँ पे देखने को मिला है, जिसको आप Gallery Editor के थ्रू जो है अपने फोन में यहाँ पे आप यूज कर सकते हैं। तो ये कुछ नए चेंजेस जो है अब आपको Gallery एडिशन में दिए गए हैं, जिसमें HSL और पोस्टराइज का जो है नया मोड यहाँ पे अब आपको प्रोवाइड कर दिया गया है, जिसके थ्रू आप अपनी फोटोज को और भी काफी हद तक जो है एडिट कर सकते हैं, जिस तरीके से आप इनको एडिट करना चाहें। तो सिर्फ इसको इंस्टॉल करने के लिए आपको एक APK file को डाउनलोड करना है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जहां से आप उसको डाउनलोड करके अपने किसी भी Xiaomi की MIUI 13 या MIUI 14 phone पे यूज कर सकते हैं। तो बस आज का एक छोटा सा वीडियो इसी का पड़ा कि Gallery के अंदर एक नया अपडेट जो है दिया गया है, जिसको आप भी अपने Xiaomi phone में यूज कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देगा, चैनल के सपोर्ट एंड मोटिवेशन के लिए चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।